Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं कलेक्ट करने जा रहा हूँ hanging basket में दिखने वाली बहुत ही ब्यूटीफुल turtle vine के सीड्स। देखिए, आप सभी जानते हैं कि जो विंटर का सीज़न है वो शुरू हो चुका है और विंटर के सीज़न में जो turtle vine है वो डॉर्मेंसी में जाने लगती है। लेकिन डॉर्मेंसी में जाने से पहले ये जो vine है हमें बहुत सारे जो सीड है वो देकर जाती है, ताकि इसके बीजों से हम नेक्स्ट सीज़न में जब गर्मी की शुरुआत होने लगे तो नए प्लांट जो है सीड से ग्रो कर सके। तो आज हम इसके सीड्स को कलेक्ट करेंगे। वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जैसे विंटर का सीज़न आता है तो हमारी जो turtle vine है वो सूखने लगती है और उसके ऊपर बहुत ही ब्यूटीफुल से जो फ्लावर हैं वाइट कलर के छोटे-छोटे फ्लावर जो है वो ग्रो होने लगते हैं। फ्लावर बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होते हैं, vine ही बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं, जैसा कि आपने शुरुआत में देखा। तो जैसे जैसे ये जो वाइट कलर के ब्यूटीफुल फ्लावर है मैच्योर होने शुरू होते हैं तो ये ड्राई अप हो जाते हैं और जब ड्राई अप होते हैं तो इसके अंदर जो है बहुत ही छोटे-छोटे टाइनी जो सीड हैं वो फॉर्म होने शुरू हो जाते हैं। तो उनको कलेक्ट करके भी हम turtle vine को जो है बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हालांकि इसको कटिंग से बहुत ही आसानी से उगाया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं कि जो भी ड्राई अप सीड है आपको दिखाई देंगे ब्राउन कलर के, उन सभी ब्रांचों को जो है वो मैं कट कर लूँगा। उसके ऊपर जो छोटे-छोटे ड्राई अप फ्लावर हैं और उसके अंदर से मैं सीड जो है वो निकालने वाला हूँ। इससे आप नेक्स्ट सीजन के लिए अपनी turtle vine को जो है वो सेव भी कर पाएंगे इन सभी ड्राई अप ब्रांचेज को हटाकर, और सीड भी आपके कलेक्ट हो जाएंगे। तो एक एक करके मैं जितने भी ड्राई अप सीड मुझे नज़र आएंगे वो सारे के सारे मैं कलेक्ट करूंगा और आपको बताऊंगा कि सीड्स को जो है आपको कैसे निकालना है इस फ्लावर के अंदर से और स्टोर करके कैसे रखना है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो एक एक करके मैं जितनी भी ब्रांचेज हैं जो ड्राई अप ब्रांचेज हो चुकी हैं उन सबको मैं, ये देखिए, ब्रांचेज को रिमूव कर लूँगा, फ्लावर को रिमूव कर लूँगा। अगर ब्रांच हाथ में आ जाएगी तो जितनी भी ड्राई अप ब्रांचेज है, मेरे कहने का मतलब ये है कि जितनी भी ड्राई अप ब्रांचेज है उन सबको मुझे हटा लेना है। उनके अंदर जो है वो ब्राउन कलर के जो ड्राई सीड हैं, फ्लावर हैं, उसके अंदर से मैं जो सीड है वो निकालने वाला हूँ।
तो निकालता हूँ मैं सारे और इसको मैं एक प्लेट में जो है वो collect कर लूँगा। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारी जो ड्राई ब्रांचेज है जिसके ऊपर जो फ्लावर है वो पूरी तरह से ड्राई अप हो चुके हैं। अब इसके अंदर से आपको करना थोड़ा सा ना प्रेस कर देना है हल्के हाथ से, ऐसे रब कर देना। मैं कहूँगा कि थोड़ा सा रब कर दो, दोनों हाथ से भी रब करना चाहो तो आप रब कर सकते हो। तो इससे क्या होगा कि जो भी मैच्योर सीड होंगे वो फ्लावर के अंदर से बाहर आ जाएंगे बहुत ही आसानी के साथ। तो ये ऊपर से जितना भी ब्रांचेज है मोटी वाली ये सभी हटा दीजिए। ये देखिए सीड आपको भी थोड़ी देर में नज़र आने लगेंगे, बहुत ही टाइनी सीड होते तो ऊपर से इतनी आसानी से दिखाई देने वाले जो है वो नहीं है। और देखिए एक बात बता देता हूँ, ये देखिए आपको सीड नज़र आ गया तो फूक मार दीजिएगा थोड़ी। सीड थोड़े से भारी होते हैं जो इसके ऊपर कचरा लगा हुआ उससे, ये बात आपको ध्यान रखनी। तो ये आपको बिल्कुल क्लियरली क्लियरली turtle vine के जो सीड हैं वो नज़र आ रहे होंगे, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए बहुत छोटे छोटे सीड होते हैं turtle vine के। और आइस जो फ्लावर प्लांट होता है उसके सीड भी कुछ इतने छोटे छोटे ही होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारे सीड जो है वो मैंने collect किए हैं और भी मैं सीड जो है वो collect करने वाला हूँ। तो काफ़ी सीड जो है वो मेरे पास हो जाएंगे। और अब मैं इनको जो है वो प्रिजर्व कर लूँगा। प्रिजर्व करने के लिए, स्टोर करने के लिए मुझे क्या करना होगा, कम से कम इसको जो है आपको दो से तीन दिन तक धूप के अंदर ड्राई अप करना है। ये देखिए काफ़ी सीड collect किए, मैंने बताया था आपको कि काफ़ी सीड collect किए, तो ड्राई अप करिए और उसके बाद किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर आप इसको रख दीजिए और जब कि गर्मियों की शुरुआत होगी तो उसमें हम ग्रो करेंगे। तो उम्मीद करूँगा फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching.